सौधा की तोशाए खास से आज हमारे साथ हैं अबूजा से अनीला अद्मान, पेंटर, टीचर और आर्टिस्ट होने के साथ साथ पाकिस्तानी कम्योनिटी की एग्जेकेटिव मेंबर, पाकिस्तान विमन अस्सेशन अबूजा की सीओ और आर्ट अडिक्शन की सीओ आर्ट अडिक्शन इनकी गैलरी है, लेकिन हमें ये कहने में कोई मजाइका नहीं होना चाहिए कि आर्ट की एडिक्शन इनके रग रग में भरी हुई है, इंटिरियर डेकॉरेटर है, खुबसूरत आइडियास जो हमें फ्लोट करने में बहुत आगी आगे हैं, अपनी कम्यो आगे हैं, जो आपके साथ जुड़ावा एक्सपीरियंस है, उसको याद करूं, तो मेरा ये मानना है कि वो आपके पाकिस्तान में सिटी स्कूल के साथ जो क्रियर है उसके ताइम का, शाइद पॉर्टर भी नहीं है, लेकिन आपने जितना काम किया वो लहोर की बड़ी कर सकता था, वो ऐसा काम था कि उसे लहोर या लहोर को विजिट करने वाले, पाकिस्तान स्वार पहलों ने मुल्क से आने वाले लोग बहुत इंजॉय करते, तो आपने बेतहाशा काम किया, अलबता हमारी ये कम जर्फी कह लेजिए, कम नसीबी कह लेजिए, कि हम उस काम को महफूज ने कर सके. तो उसी दिन मुझे ओफर आ गई थी, जब मेरे एग्जिबिशन हो रहा था लास डे, उसी दिन मुझे एपॉइंट्मेंट मिल गया है, तो शेटी स्कूल का, और उस दिन से लेके मैं आज तक कुछ रो कुछ कारी रही हूं, मैं भर मेरी ऐसे नी बढ़ रहा है, फालतूर मुझे बढ़ मुझे करना है, क्योंकि मैं प्री मेडिकल की स्टुरेंट थी, और मैं छोड़ के, और प्रेपरेंट्स को इजादत के बगार में, मैं पुदी लाइप चेंज कर ली थी, बिकॉस अब मुझे लगता है कि स्वाय जो मेरी लाइप में जो मेरे एक फैसला जो म कभी पश्टाते नहीं, और ये फैसला जब मैंने किया, मैंने फाइनल्स में आना है, अपने मुझे कुंकि मुझे, अगर मैं डॉक्तर नहीं बनी, तो मैंने फिर अपनी शॉक करना है, फिर तो मेरी मर्जी है, और जब यूश्टी में थी, तो एक ऐसा वक्त था कि, बीच मैं ये था मेरे पेरंट्स बाट फ्रस्टेट होगे कि तुम इती जर उनिस्टी में लगा रही इस अगरी है, तो मैं यहां पर इनके पास, अभी मैं था इनके थी तो इन आनका, यूश्ट अप्लाइ पाइनाच यहां पर पागी का, यहां पर बागी का, यहां पर लो मैं झाले तो मुझे मैं डॉक्टर इनके था इनके अज बागी कि अप्लाइए बीग मैं फाइनर्स, मैं जा आप चाहने मैं इंग्लिस्टेटर, इनके अप्लाइशन भाइनाच नहीं, तो मैं बागी कि अक्षाण तो मैं यहां था इनका, टो अज़ आपकर पूरा गुज फाइनल यह था यूनिस्टी का, फैर इस वक्त मेरे प्रदर इन लॉग की बहुत जानने थे, वो जो हमारे हैड़ों डिपार्टमेंट है, शाद शाद मुथादी साथ, उन्हें ने उनसे रिक्वेस्ट की कि प्लीज आप इसके अगर देख लें, अगर अगर अच्छा परफ करना शूर कर दिया कि मुझे जाना और I have to be, you know, I have to be in the same class, और यहाँ मैंने होग करना शूर कर दिया, फोटोग्रफी करनी शूर कर दिया, और वहाँ मैंने ऐसा थीसिस अलग किया, जो तुरिजम आफ निजरिया इस टाइप कर, उसमें मैंने हाँ हार जगा की फोटोस ले कि नगू मैंने थीसिस के मार्क्स लिखने थे और वह इफस बैरी एक्स्टारड़नेरी कुए इसमें कैलेंडर होते हैं, उसमें होल्डिंग्स बनाने होते हैं, उसमें पोस्टर बनाने होते हैं, मेगजीजिन ऐड्स और युनॉजबे बेता हचाशा चीजे होती हैं आपक से बुरूदैज को भी आज़ार करें तो मेरी शिर कायट हैने लगा दी जो स्टुरेंट से मेरे मुझे अनका नाम अभी तक यहता नहीं आपर नहीं रह़ादी पर इस वरार अजो जरी ने मेरीák निगादी जो मकड़ें जो तो मेर्यट विविदा miri सारक पूरी परसंटेज मेरी नीच्छे चलीगी मैं से सेकंड दिशन में जब रिजल्ट आया तो आजस्ट इस डिजाइन के उसमें जो आपकी डिजाइन का ऐसे होता है कि आपको कोई चैलेंज ही कर सकते हो कि मेरे दुबारा री चेकिन रोजे मार्क साब पता चल दोते हैं मैंने जब मेरे मेरे टीचर थे वो सर्त तन्वीर मुर्शेद कर नाम था वो फौत हो चुक है उनके पास मैं लेकिए उडिजाइन के टीचर थे मैंने उसे का कि मेरे देखे मार्क यह तो हुर रो रही थी तो उन्हें ने का कि ठीक है तुम ना इसको न्यूस पेपर में दो तुमारे दोबारा चुकिंग वे हुए अचा मैंने ठीक है अभी मेरे एक और टीचर थे मश्रिक में निस्पर में या नो नोई वर्ट में काम तो नोई ने का ठीक है तुम परिंट जब जाने वाला था तो मेरे उसाद ने दोबारा मुझे बुराया तन्वीर मुशन गल्ट समें आपारभ दोगे तो दूबराई यही लोग वेंगे तो दूबराई दुम्हार जोर्खश्ट करेंगे और तुम्हें दूबराफ फैल कर देगे तुम्हार यानए कि तुम्हार बरह और घ्लाब जाएगा वर इस फील्ड में तो यही हैं के उनको भी ऐसी काम करने वाली कहां मिलनी थी तुम्हें पता कुट्ट कुट्ट के लेते हैं का वो तो कहते हैं कि आप घर में सोते क्यों जाके आप यहीं पर सोजो यह सो ना बस City School is उन्होंने आमें आसे वो जो नी गन्य की मशीन वहां से नचोड़ नचोड़ कि हमारा जुस्ता पीचे जरो पोक रहें कि हम दुबारा रीफिल हो गए उन्हें हमें कुंदम बनाया जैसे कहते हैं City School एक एसें स्टिशूशन है कि मुझे से तराष्टा है नहीं बहुत तरीफ का रीव सिटी स्कूल कि I hope they will also listen कि यह कि उन्हें इतना काम दिया जो काम करने हाला बंद है न वो आगे वो दुबारा चलते हैं चलता रहा थैं जब वो अपॉंट्मेंट करते थे जो नए टीचर्स की तो वो पंदरा दिन देते थे कि यह महीना देते तो उसको टेस्ट का उचम हम हसरे होते थे जो बाप पुराने टीचर्स होते थे कि इसे माँ दा निर्थ पौराम घटाने वागड़न थे कि जो नाजुकन मजाज लड़किया ये लड़के होते हैं ये दो को आई पर अभ filthy में लोग जो वा जीतर माने जोड़क करती थी नियुक्र पहते थे कि तुम ठाक करती हैं थे जो एचोरों करती हैं तो च्छूड़ daha मुझे यह चीज नहीं कभी हुई कि मेरा कितना पेंट लग रहा है यह मेरा कितना वेस्ट हो रहा है बट इट इट इसमी प्लेशर कि मैं टाइम एक प्रोडिक्टिव इस्टे में उसकर रही हूं और इसे यह चीज होते हैं कि नेगरिटिव फॉट्स नहीं आती आप पॉजिटिव इस टारेक्शन में सोचे रहते हैं कोई शुकर है मुझे कोई बीमारी नहीं है कोई अल्ला का शुकर आप ओके हम हल्दी मेरे बच्चे अच्छी जगा पढ़ रहे हैं उनको मैंने अच्छी ट्रेनिंग दिया हैं उनको में इन्ती गुना है माशाला यूरिस्टी में पढ़ रही हैं जॉब भी करती हैं साथ पढ़ती भी हैं पाकिस्तान में दौराने करियर किन लोगों ने आप के लिए बहुत आपको लगता है कि उनकी कॉंट्रिबूशन थी आपकी सक्सेस में जॉब की तो शुरू में वो साधिया यकू थी बहुत बहुत ही पॉजिटिव ख़तों मैंने यह देखे कि हमारे जो टॉप पॉजिशन्स में लोग होते हैं प्राइविट में वेरी पॉजिटिव हैं ते हैं वेरी प्रोग्रेसिव और जुबैदा खिलील मेडम का मैं में अच्छा काम किया तो तुम यहावर है मुझे याद निया रहा किया हां जी वो बोलते हैं ती सिद्रा इश्वाग भी साधिया परवेश्दी के जिसने सबक याद किया फिर उसे छुटी ना में लिए यह कमन सी आरो में था सिद्रा सिद्रा को मैं कभी नहीं भूल सकती आप मलेशिया में वह काम कर रही थी पिछले दिनों असुमा इमद थी वह भी सपोर्टेंट थी नभीला थी मुझे किसी का नाम नहीं भूला और मिसे शाहिद थी जब मैं इन अपनी केरियर के पीड पे थी सिटी में मुझे नाजरिया पाक्सान चोड़ना पड़ा मैं आगे अपने इस बेंट के पास यहां पर जाहर है नहीं के बेस थे तो मुझे फिर दुबारह शुरू करना पड़ा सारा स्टा स्क्राट से जॉब शुरू की होगी पच्चे शादी इन सब के साथ जॉब का स्टार्ट करना कैसा रहा जब मैं जॉब शुरू की तो आज जैसे हैं मैंने बताया था कि यूनिस्टी के लास दे था तो मुझे जॉब आफर हो गई थी सिटी से तो मैंने उसी दिन से जॉब शुरू कर ली और मेरे अभी एक साल हुआ था मे स्कूलिंग के लिए या परे और अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए बैटर लाइफ के लिए अफसोस की बात ये कि उसको सब्सक्राइब बहुत सी जगों पे बहुत से अउर्टों को नहीं मिलती है और वो जो आना वो सफ़र करती हैं वो पीरिए जब बच्चे अच्छा अनीला मुझे ये बताइए कि आप नाजेरिया में भी रह रही है इतने अर्से से आपका बच्पन भी वहां गुज़रा आपको पाकिस्तान में भी रहने का मौका मिला तो आप क्या देखती हैं कि दोनों जगापर खावातीन जो हैं उनको काम करने के हवाले से क्या मुझेलाथ हासिल हैं ये क्या आपको लगता है कि सपोर्ट हासिल है नाजेरिया की ओरत ना वह घर नहीं बैठती किसी जिन्दगी के किसी लेवल पर रुकती नहीं है उनका कल्चर एक तरह से सपोर्ट करता है कि इस वेरी ओपर कल्चर हम बहुत कंसरवेटिव लोग है हमा कि और या वेरी स्टॉंग वो अपने आपको कुदी यूनों देकर टेक के रद अब सर्फ में जो घरों में अकरानी आती हैं अगर दूसी स्टेट से आई है तो आपके घर में रह रही है या उसने हायर कर ले थी अपने लिए एक अपाइटमेंट और महां से रोज आती है जाती है और नोबडी कें डेर टूट अच और उसकी अगर मर्जी नहीं है तो उसके कोई हाथ नहीं लगा सकता वो इतनी तबं किसम की औरते हैं हमारा कल्चर हमारे लोग फ्रस्टेटिड बहुत हैं वो औरत को देखते हैं तो उनकी वैसे आपके बाइना की निकाल लिए औरत के लिए तो था लेकिन अब बच्चों के लिए होगे फिर यहां पर एक खास मिजाज के जो मजभी अजारादार हैं वो मस्जिदों में चाइल्ड अब्यूस को बुरा नहीं समझते लेकिन हाली में आपने एक कांट्रोवर्सी देखी हमारी बहुत ही खुब्सूरत ब मिलती जुनती सुरते हाल अफरीका या नाइजेरिया में है यह चीज तो आई थिंग हर जगा है मगर यहां पे कुछ हाला बेतर इस तरह से हैं कि यहां पे ओपन सेक्स कम्यूनिटी है यहां का कल्चर है इस चीजों के लिए कोई बच्चों की इतनी जरूत नहीं पड़ती बलके बहुत ही अपड़ी लिखी बहुत खांदानी बहुत सेक्रिफाइजिंग खावादी जो हैं उनको भी बाद जुकात शादी के बाद मर्द वाली जो साइड अपनी तमाम जिमादारिया उनके कांदों पर डालकर बर्यों जिमा हो जाती है और अपने उस सैंपल टाइ है तो अपनी कोई डिग्री लें पढ़ें और आप कोई बिजनस कर सकती है और अवरत को बेवगूफ नहीं होना चाहिए इसको अपना अकांट अपना सेपरेट रखना चाहिए प्रोपर्टी अपना बैंक बालन्स उसका पास हो अपना भी होना चाहां पर पैरेंट्स होते हैं हो अर्न कर रही हैं और दुनिया की उन्होंने कयामतें अपने दिल पर झ्धेल ली हैं और वो ऐसी जिदगी से निकलें तो उन्हें लेबल किया जाता है कि इसका तो केरेक्टर ठीक नहीं हो शुरू में जब महां बड़े हो रहे थे युदिश्यों में जाना था तो उ कि मिद्가 इसकी है कि पत्थर जाने पानी के तर्व में फ्हांक तो बडूच जाता है और उसकर किसी को बतरी शब्स जड़ता है और ऑश कुछ गलत करती है यह नहीं भी करती है आप उसको आप उनने को असको देख गऴ ऐसे हैं कि आप पानी आका पानी पर थे करें के पिक्चर है वो सोसाइटी तक पहुंचे उनको ऐसे ड्रॉमें लाने ही नहीं चाहिए जिसमें और दिखाते हैं उसका नेगेटिव रोल दिखाते हैं में और अपकी प्लेट में कोई लाके कोई पीस के कर रखे नहीं चाहेगा आपको खुदी स्टेंड लेना है उसके लिए होना है और साथ अपने लाइक मैंडिड लोगों को इकठा करके आपने आगे चलना है के जो वहां पर कम्यूनिटी सविसेज आप दे रहे हैं अबूजा में और स्पेशली आप पाकिस्तानी विमेन असोसियेशन की सियों हैं तो मुझे प्लीज उनका रोल भी बताईए करेंगे और लोकल्स के लिए भी जो फांडरीजिंग करेंगे इस फोर फोर लीडिज आव मेरी फ्रेंड है इसमें दूसी थी हिना वकास है और जुलिएट थी जुलिएट अवान हम चार लोगों नहीं असोसियेशन को उसको हमारे साथ ही ता फिर हमने आज साथ लोगों को को शामिल करना मोना जो मेरी फ्रेंड है उसने चरिटी में ऐसी जगें सर्च की जो हमें फ्री चरिटी दें अर हमारे लिए बच्छों के हाट से लीए हम लेगो लीटल हार्ट से UK-based association है, तो वो आके बच्चों के operation या करते हैं, free, अपने उस पर आते हैं, अगर यहां के expenses होते हैं, वो बहुत ज्यादा है, hospital के, जैसे 2 million, 5 million एक बच्चे पर लग जाता है, तो वो हमने बच्चों के operations करा है, 12 बच्चों के हमने दो सालों में operations करा है, आपको बहुत करनी पड़ती है, especially जब काम शुरू करते हो, करें यह, पार्टिसानी वो में असोसियेशन को बनाया है, हमने लोड लेडिज को involved किया, alhamdulillah, काफी लेडिज हैं, they're very progressive, जो चाहती है, my help करना, कुछ, कुछ आपकी help नहीं कर सकती हैं, वो हमें financially help करती हैं, हमें अच्छे funds द कि बारे में भी बताईए, और जिंदगी में 8 अडिक्शन के लावा और कौं सी अडिक्शन रहीं, वो भी बताः, हर चीज में, जिसमें में यह काम करके, मैं पूरा, यह एंगे मैने सीख लिया, फिर मुझे दूसा काम करना हो जै, कोई और भी, जैसे cooking के cooking में में अच्छ कर ली सारी चीज़ें कर लेती हूं कि यह के प्रोग्रेंस करने मेना बजास करने और पेंटिंग्स और नई से नई टकनिक ढूनी क्योंकि यहां नजीरिया में ऐसा आर्ट है जो पाकसान में नहीं नहीं है जैसे मुझे इन्नोवेशन होने चाहिए काम में और आर्ट एडिक् आप शॉद्क से और नगना अप्सेशन है आर्ट से तो कुछ जो मैंने सेर्च करती थी तो आलइड गुछ तो अर्ट इंडिक्शन एक ऐसा था जो रिजिस्टर नहीं था, किसी नहीं नहीं करायता है तो मैंने आदी अक्या, लिड में रिजिस्टर अर्ट इडिक्शन जोन किया दो जोड़ जोड़ा पंक-दस साथ साल हो गया वर्मस्ट उसको जोड़ा वहां पर कोमप्रिटिशन होती है यानि कि आप मेशा कोमप्रिटिशन इन सेंस कि सारे आटिस्ट अपना काम लाते हैं देब डिस्पले और आपका काम पेचाना जाते आप दूसरे से आपके कान से इंस्पायर होते हैं और कभी आप बाहर भी जाना का मुखा मिलते हैं तो आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में उनके लिए क्या स्कोप है क्या वो इससे प्रॉपर अंकर पाएंगे अपने लिए अपनी फामिली इसके लिए अगर कोई भी कैरियर वो ले लेंगे ये चूज कर लेंगे आर्ट से रिलेटेड़ कोई भी आर्ट का फील्ड है आर्ट में भी बहुत ज्यादा बहुत बस्ताइल है बहुत भील्ड है आपकिसार में आर्ट को बहुत अप्रिशेट किया जाता है और हर चीज में आप जूतो रहते हैं और पूरी डाइडिकेशन से काम करते हैं तो तो देज नो वे कि यूल नॉट एकसर अब हम कुछ हलके फिल की बातों की तरफ आपको बागवानी का भी शौक है फूलों से नेचर से आपको बहुत महबत आपको क्या लगता है कि माहौल से ये दोस्ती ये तालुक ज करता है परिदों को चिडिया मेरे छोटा सा मैंने ये बाइड सेट अब बनाया गए है वह बसुरत पादे लगाने में सुबह सुबह जब आती हूं मैं सुबह सुबह घर से उठके ऑने साथ बजे मैं अपने स्टोडियो पे उती हूं और उसक्षोटी चिडियां ये जो हम अबसुरत है ये ऐसी फीलिंग होती है कि आपको ब्रो करती है आप बहुत बिजी होती है आपके पास मायूस होने का टाइमी लेकिन जिन्दगी के कभी किसी फेस में जब आपने लोग फील किया तो आपने दुबारा खुद को बूस्ट कैसे किया इंक्रुवी उन से मेरी बात हो रही थी वो भी ये बूचे थी तो मुझे मेरी लिए मायूसी इतनी है कि जितनी देर मैं सो के उठ जाओं अगले दिन मेरा वह मायूसी जा चुके होती है हर दिन जो एक नया दिन होता है आपको एक सीडी के तरह होता है हर दिन इसको आप सीडी समझ के अगर चलते एक टाम आगा कि यू बी समवेर लाजमी बात है आपका पूरा दिन कामों में कुजरता है आप को हम सीलिंग्स को भी ब्रश के साथ देख रहे होते हैं जो कि बहुत ही आनीजी पॉस्चर है इंसानी हाथों का आपके जॉइंट्स मसल्स शॉल्डर सब रहता है तो आप काम नहीं करो ना तो मैं माई जोड नहीं हो जो ли अुसके बाद मैं बीमार हो जाते हैं यह काम नहीं करो भी त हम इस की एक शर गादा रहा है खुदिन झाल आर इश्गु क्या जाने कि क्या है इ神 को आपको काम का ही इश्क हो गया है एचित्स मुझे इस इतनी बड़ी कामि सब्सक्राइक कुल भी कंड़ीन किया यने रीपर vetteいい Alpha और जाले नमाज के बीड़िए टोड़ी देर मागए कोई अच्छे अच्छे बड़े काम करना चाहती हम लोगों के लिए काम करना चाहती हूं बढ़ी बड़ी मूरिल्स बनाना चाहती हूं बड़े बड़े शाहरां पर आपको पता है चोटीसी थे कोई खास पेगाम जो तोशे खास की वसातत से आप चाहें कि आपको सुनने वालों तक पहुंचे यह पेगाम सब को देना चाहती हूं कि एक बच्चों को लड़की और लड़कों को के मेनत करें अपनी जिन्दगी में और मेनत का फ़ल जरूर मिल जाता है दुनिया में इन्सानों के अंदर कौन सी एक ऐसी खुबी होनी चाहिए पूरी दुनिया के हर फर्व में जिससे ये पूरी दुनिया पीस में आ जाए एहसास और बरदाश्ट मुझे आज सानों के बाद इतना खुबसूरत वक्त इतने खुबसूरत दोस्त के साथ गुजारना बहुत अच्छा लगा तुम इतनी अच्छी एक इंसान हो हमेशा से और तुम्हारे से शुकर रही फेस्बुक के तुरू या टेखनोलोजी की वज़े से हमारा तुमारा कनेक्शन हो गया वगा पहले यह नहीं था जो पॉसिबल थैंक यू वेरी मुच अलाह आफर्स